नमस्क्राइब दोस्तों आप शुवी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के डेली राशी भल की बारे में जिया दोस्तों आज के दिन करों की दिदिकेशी होंगी क्या क्या योग बनेंगे और इनका शुर आपकी राशी रहना होगा और कौन-कौन से कारे आपके लिए भागी इशारी होगे या शमय आपका लब लाइब के शारेगा श्वास्त करियर और धन के जितिकेश रहेंगी इन शभी की महत्पून जानकरे देंगी तो दोस्तों वीडियो को मिशना करें और शुरू से लेकर अंतर तक करता है कि उनका दिमाग चल रहा है वादा भी करो और इरादा भी करो ख्वाइशे में खुद को आधा ना करो दोस्तों बदल देते हैं लोग कर्म शेही दुनिया तकदीर पर भरुशा कुस्जादा ना करो पक्के इरादे तकदीर बदल देते हैं किसमत मोहताज नहीं हतो तकदीर दोस्तों इंशान की फिदर भी बड़ी अजीब है डूपता है तो पानी को दोस्त देता है और गिरता है तो पत्थर को दोस्त देता है कुछ कर नहीं पाता तो नसीब को दोस्त देता है दोस्तों हाथों की लकीरों पर गुमान मत करना किसमत तो उनकी भी होती है जि परचान हो जाती है जो लोग मुस्कुरा करते हैं शामना किसमन उनकी गुलाम हो जाती है तो चलिए इससे की साथ बात करते हैं आज की राशीफल की देनी राशिफल दोस्तों आपका अपने वेक्तितु और रहन शहन के प्रती अधिक सजग रहना मित्रों और श्रहिएकों के बीच आकर्शन का कारण बनेगा शमाज में भी आपकी छवी और इधिक निक्रियेगी दोस्तों जीवन के प्रती शकार्तमक दिश्चिकों आपको महणशिक रूप से और सारी रूप से दोनों रूप से स्वस्त रखेगा अगर आपकी शावधणी को लकर बात करें तो दोस्तों यह शमाज धन से समझेत किसी भी परकार के लेंड देन में शावधानी रखें शाथी धोका ओवशकता है दोस्तों और आपके लिए बिचारी आपके दूस्मर बने रहेंगे हर किशी व्यक्ति के बारे में नकार्तमग होना आपको अपने ही अंदर नकार्तमगता भी दिखा शकता है दोस्तों इस बात का ध्यान रखें कि दूसरों को बदलने का जिद और किशी भी रिलेस्टनसिप को खराब होने के लिए दूसरों को जिमेदार ठाराना आपको पेरी वेक्तियों से दूर कर रहा है दोस्तों खुद के दवरा होई गलतियों की जिमेदारी उठाना आपको यश्मेश सिखना होगा इसको परांदोस्तों ये शमय, आपको बदा दें कि दोस्तों भावनों की बजाए चोतराई और बिवेख्षी काम आपको लेना चाहिए परस्तिती जो है आपके पक्ष में कार कर रही है दोस्तों बच्चों की किलकारी शुमद्री कोई सुपसुचना भी यश्मे घर में मिल सकता है जिससे उचसा भरा महौल भी रहेगा शाथी दोस्तों किसी अठके वे काम को पुरा करने में भी यश्में आप सक्षम रहेंगे इसको प्रांदोस यह समय आपको बता दें कि किसी भी योजना को बनाने से पहले उस पर भली बाती विचार अवस्च कर लें बहतर होगा कि दोस्तों घर के शवी सद्रसों की सलाह आप जरूर ले लें दोस्तों पेसे के मामले में किसी भी पर भी यह लग रही है उतनी कटना यहां आपके जियोन में नहीं है केवल आपके विचारों द्वारा आप खुद को तकलिफ दे रहे हैं इसलिए दोस्तों रोजमर्रा की जिन्दगी से थोड़ा ब्रेक लेकर फिर अपने लक्ष को बारे में सोचना आपके लिए अच्छा रहेगा इस आपका मान समान भी यह में बढ़ने वाला है इसको अगर घर या फिर वहां शमंदी खरेदारी की यह जना बन रही है तो दोस्तों उसके लिए जो समय होंगे समय अनुकूल है इसको प्रांतों कभी-कभी आपकी विचारों में वहें में आफिर संक्यूनता जिसी नकात्मक बातें आपके परिवार के लोगों के लिए प्रिशानी का कारण बढ़ सकती है तो दोस्तों सबसे खास इस बात पर आप ध्यान रखें अपने वहईवार और विचारों में बदलाव लाने के लिए कुछ आत्में चिंतन भी आप यह में करें इसको प्रांतों यह में आपक आपके लिए उतना ठीक नहीं होगा इसलिए दोस्तों पेश्वी का निवेश करना कुछ दिनों के लिए आपके शमयों के लिए आपके टाल दें तो आपके लिए बैतर होंगी इसको प्रांतों यह में आपको बता दें आपके लिए शमयों के दोस्तों अपने परवार के के लिए किसी प्रकार की मुद्दे पर विचार मुशापका हो सकता है तथा बच्चों की उत्तम विचारों की वज़े से उनकी शारना होगी भूमिशमंदी कार्यों में भी अगर कि निवेश करने की आप प्लानिंग कर रहे हैं एपर प्लानिंग कई दिनों से चल रही है तो सकता है यह अवर्ग बेकार की गुद्यों में शमय नश्ट ना करके अपने केरियर शमंदी युजनाओं पर ध्यान फोकस करें इसलिए आपके भुष के लिए बहतर होंगे इसको प्रांत दोस्तों यह शमय आपके लिए समयंगे आपको बता दे कि आपके दोवरा किये और काम के परते निश्टा को आगे बढ़ाना चाहिए इसको बान दोस्तों अगर आपके बात करें तो दोस्तों यह नैंके वाइशाय के लिए ज्यादा शबल रहेंगे यश में ओफिस का महाल जो है बहुत ही शान्ती पूर रहेगा इसको प्राहन दोस्तों आपके केरियर के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि यश में कारी छेतर में कुछ खास फेसले लेने में दिक्कत महसूस हो सकती है तो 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 बहतर होगा कि कुछ भी नया शुरू करने कि आपक्षा अभी वर्तमार पर ही अपना ध्यान को आपको फोकस करें नोकरी पेशा वेक्तियों को किसी ओफिसियल कारी के लिए यात्रा करनी पड़ सकती है इसको प्राहन दोस्तों यश में आपके केरियर के लिए जम्होंगे आपके दियों पर ध्यान देना भी आपके लिए जरूरी होगा इसको प्राहन दोस्तों यश में आपके केरियर के लिए जम्होंगे आपके वाविशाह के लिए जम्होंगे दोस्तों आपको बता दें कि बिजनस में अपने लक्ष की क्वैलिटी को अधिक बहतर बनाने में आपको ध्यान देना चाहिए दोस्तों कोई महत्पुन ओडर भी आपको मिलने की शंवाणा बन रही है यह मार्केटिंग और शंपर्क शुत्रों को और अधिक मजबूत करने का शमय होगा दोस्तों आपको बता दें कि यह शंपर्क शुत्रों आपके भोईश के लिए बहुत दें मह दूर रखेगा तथा परिवार में भी खुश्याले भरा वातर हो रहीगा तो जरूर शमय निकाले इसको प्रांद सो यह में आपके लव लाइफ के लिए आपके प्रेम्जीवन के लिए समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि जीवन चाहती के साथ उचित दालविल बिठाकर रखने के लिए आपको शय्यूग आवश्यक है विवातर शमन्नों से दुरी बना कर रखें यह आपके लव-लाइफ के लिए बैधर होंगी इसको प्राहतों सोट में आपके लव-लाइफ के लिए समयोंगी आपको बता दे कि पारिव की वज़र से घर पर श्मय नहीं दे पाएंगी प्रंतु घर का महौल जो एक खुश्णमा बना रहेगा किशी भी परकार की चिंता ना करें इसको प्राहत दोस्तों यह श्मय आपकी स्वास त्याने सहत को लेकर बात करें तो दोस्तों अत्यदीक काम की वज़र से आपका जो स्वभाव है उनमें चिश्चिडा पन हो शकता है दोस्तों मेट्रेशन या फिर योगा करना यह श्मय आपके शमस्या का उचित निवारन होगा तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दें इसको प्रांदो से श्मय आपके स्वास के लिज़र नहूंगे आपको बता दें कि द था उची दिलाच यह समय जरूर ले आपके स्वास्त के लिए समय होंगी आपको बता दें कि स्वास्त अंत तक ठीक होगा किसी परकार की चिंतार ना करें प्रदुस्त अलापरवाई बरतना इसमें आपके लिए उचित नहीं होंगी और इन सभी चीजों का ध्यान जरूर रंग रेगा हरा और भागिशाली अंक रेगा पांच